हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं बजे ध्वजा रोहन कारिक्रम आयोजित किया गया जिसमें भक्त जनों ने धोल नगारू की थाप पर ध्वजा रोहन किया उसके बाद दस बजे महाप्रसादी का आयोजन हुआ जिसमें अरठ वाड़ा गाउं के आसपास सेक्डों की संख्या में लोगों ने भाग लिया ने देर राद तक एक से बढ़कर एक भजनों की प्रस्तूती दी जिसमें मंत्र मुग्द होकर शोता जूम उठे हम आपको बता दे कि ये वार्शिक मेला प्रतिवर्श रक्षा बंदन के दिन आयोजित के आ जाता है जिसमें सवेरे से ही भक्तों का ताता लगा रेता है यहाँ पर मंदिर परिसर के बाहर एक किलोमीटर तक वाहनों की लंबी कतार लगती है दर्शनों के लिए वही हाट बाजार भी लगता है महिला एवं पुरुष खरिकदारी करते हैं शाम तक मेले का आयोजन रखा जाता है उसके पश्चात विसर्जन होता है शाम के आर्थी के बाद रात्री भजन संध्या में भक्त गण देर रात तक यहाँ रुकते हैं इस मौके पर मंदिर कमीटी केंदरी ट्रस्ट्री गण एवं अन्य भक्त राज उपस्तित रहते हैं जाग रुक टिवी के लिए पोसालिया सेच चंपालाल माली की रिपोर्ट